नमस्ते, मैं हूं Dr Priya Bhave Chittawar और IVF स्टेप by step इस सीरीज़ में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे IVF का पहला चरण। जी हाँ, जो IVF जब हम स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट स्टेप जो होता है वो होता है Ovarian Stimulation का, यानी फॉलिकल्स को डेवलप करना जिससे हम उसमें से eggs को बाहर निकाल सकें। ये जो पहला चरण है वो महिला की माहवारी के दूसरे दिन से शुरू होता है। माहवारी के पहले या दूसरे दिन डॉक्टर आपको क्लिनिक में बुलाएंगे। इस दिन आपकी इंटरनल सोनोग्राफी होती है और आपके कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं। ये इंटरनल सोनोग्राफी तीन चीज़ों को देखने के लिए होती है। पहला ये कि जो ओवरी है उसके अंदर कोई फॉलिकल जल्दी डेवलप तो नहीं हो गया है। फर्स्ट सोनोग्राफी में सारे फॉलिकल्स का जो साइज़ है वो 10 मिलीमीटर से कम होना चाहिए, तभी हम IVF की शुरुआत कर सकते हैं। दूसरी चीज़ इसमें डॉक्टर देखते हैं कि यूट्रस की जो अंदर की लेयर है वो पतली है कि नहीं, यानी एंडोमेट्रियम की जो लेयर है वो 6 मिलीमीटर से पतली होनी चाहिए। तीसरी चीज़ जो डॉक्टर देखते हैं कि ओवरी में कितने फॉलिकल्स दिख रहे हैं, जिसे एंट्रल फॉलिकल काउंट कहा जाता है। ये जो एएफसी काउंट है इससे डिसाइड होता है कि हमें कितने डोज में आपको इंजेक्शंस शुरू करने हैं। पहले या दूसरे दिन जब आप आते हैं, सोनोग्राफी के बाद एक ब्लड टेस्ट किया जाता है जिसे सीरम ईस्ट्राडियोल और सीरम प्रोजेस्ट्रॉन कहते हैं। सीरम ईस्ट्राडियोल और सीरम प्रोजेस्ट्रॉन जो है दोनों की वैल्यू कम होना चाहिए, तभी IVF stimulation है वो शुरू किया जाता है। ईस्ट्रोजन की वैल्यू जो हम कट ऑफ लेते हैं वो है 50 और प्रोजेस्ट्रॉन की जो वैल्यू है वो 1 से कम होनी चाहिए, तभी जो है वो IVF का साइकिल शुरू किया जाता है। सेम डे 2 या 3 घंटे में रिपोर्ट्स आ जाती हैं। रिपोर्ट्स आ जाने के बाद जो है वो इंजेक्शन स्टार्ट किए जाते हैं। ये जो इंजेक्शन्स हैं ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के इंजेक्शन्स होते हैं। लगभग 90% केसेस में हमारे यूनिट में हम इम्पोर्टेड इंजेक्शन्स यानी कि रिकॉम्बिनेंट फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन देना प्रेफर करते हैं। उसके दो कारण हैं। पहला कारण ये है कि ये जो रिकॉम्बिनेंट इंजेक्शन्स होते हैं ये एक प्योर फॉर्म ऑफ इंजेक्शन्स रहते हैं। इसके अंदर बैच टू बैच कंसिस्टेंसी यानी हर बैच जो होती है इंजेक्शन्स की जो फैक्ट्री में बनती है वो एक कंसिस्टेंट हमें रिजल्ट देती है। इसके अंदर वेरिएबिलिटी थोड़ी सी कम होती है। दूसरा, ये लगभग पेनलेस होते हैं क्योंकि ये पेन के द्वारा दिए जाते हैं और पेशेंट इसको खुद भी घर पे लगा सकता है। तो हमारा भी यही एम रहता है कि ये जो पूरा प्रोसेस है ये पेशेंट के लिए भी पेनलेस और बहुत ज़्यादा सुविधाजनक हो, इसीलिए रिकॉम्बिनेंट इंजेक्शंस के साथ ही 90% केसेस में IVF शुरू किया जाता है। कुछ केसेस में हम इंडियन इंजेक्शंस या फिर एचएमजी इंजेक्शंस भी देते हैं, पर ये पेशेंट की स्थिति के ऊपर, उसकी फाइनेंशियल स्थिति के ऊपर, प्लस उसकी जो कंडीशन है उसके ऊपर भी निर्भर करता है।
इंजेक्शंस का जो डोज है वो आपकी एज, आपकी एएमएच और आपका एएफसी काउंट ये निर्धारित करता है। डोज जो है वो 150 से लेके 450 कितना भी हो सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है पेशेंट्स के लिए कि ये प्रतिदिन लगभग सेम टाइम पे वो इंजेक्शन लगाएँ। थोड़ा सा एक दो घंटे आप इधर उधर कर सकते हैं, परंतु एफएसएच इंजेक्शन का भी टाइम निर्धारित करके उसको प्रॉपरली लगाना जो है वो बहुत आवश्यक है। टोटल जो इंजेक्शंस का ड्यूरेशन होता है वो हर पेशेंट के लिए थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, पर लगभग 9 से 12 दिन तक ये इंजेक्शंस जो है वो कंटिन्यू डेली लगते हैं। तीन दिन इंजेक्शन लगने के बाद चौथे दिन हमारे यूनिट में पहली बार सोनोग्राफी की जाती है। इस सोनोग्राफी में हम देखते हैं कि फॉलिकल्स का साइज़ कितना है और कितने फॉलिकल्स डेवलप हो रहे हैं। पहली सोनोग्राफी में फॉलिकल्स का साइज़ लगभग 8 टू 10 मिलीमीटर हमको दिखना चाहिए। जब ये फॉलिकल्स 8 टू 10 मिलीमीटर अगर पहुंच गए हैं तो इसके बाद हर दो दिन में सोनोग्राफी निर्धारित की जाती है और जैसे ही ये फॉलिकल का साइज़ 14 मिलीमीटर हो जाता है उसके बाद एक और इंजेक्शन लगाया जाता है जिसे कहते हैं एंटागोनिस्ट इंजेक्शन। ये एंटागोनिस्ट इंजेक्शन आपके IVF Cycle का बहुत महत्वपूर्ण इंजेक्शन है और इसका टाइम जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसका रीज़न ये है कि ये एक कंट्रोल देता है हमें IVF Cycle में, ये फॉलिकल्स को समय से पहले रप्चर नहीं होने देता। यदि हमने एंटागोनिस्ट प्रॉपरली नहीं लगाया या फिर इसके टाइम में आगे पीछे हो गया तो कभी-कभी सारे फॉलिकल्स जो है वो रप्चर हो जाते हैं और पूरा साइकिल जो है वो कैंसिल करना पड़ता है। तो जब एंटागोनिस्ट इंजेक्शन लगाएं हमेशा इसके टाइम का जो है वो बहुत स्ट्रिक्टली आप ध्यान रखें। एंटागोनिस्ट इंजेक्शन और एफएसएच इंजेक्शन लगते लगते चौथे, छठे, आठवें दिन सोनोग्राफी की जाती है। लगभग दसवें ग्यारहवें दिन हम देखते हैं कि जो फॉलिकल्स हैं उनका साइज 18 मिलीमीटर के आसपास पहुंच जाता है। इस समय जो है एक ब्लड टेस्ट फिर से भेजा जाता है ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का। ईस्ट्रोजन की जो वैल्यू है वो लगभग 150 टू 200 पाइकोग्राम पर फॉलिकल होना चाहिए और प्रोजेस्ट्रॉन की जो वैल्यू है वो 1.5 से कम होना चाहिए। इन वैल्यूज़ को देखने के बाद हम डिसाइड करते हैं कि पिकअप किस समय होगा। यदि हम डिसाइड करते हैं कि फॉलिकल्स मैच्योर हैं, इसके अंदर जो एग है वो हो सकता है कि अब मैच्योर हो गया हो, तो हम एक इंजेक्शन लगाते हैं जिसे ट्रिगर इंजेक्शन कहा जाता है। ये ट्रिगर इंजेक्शन जो है ये पूरे IVF Cycle का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पार्ट है। जी हाँ, इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो मैं आपसे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस करना चाहूँगी क्योंकि इस इंजेक्शन के एग्जैक्टली 35 आवर्स के बाद में एग्स निकालने की प्रोसेस होगी। यदि ये इंजेक्शन में कुछ गड़बड़ी हो गई है, यदि आपने इसको प्रॉपरली नहीं लगाया है, बॉडी में इसका इफेक्ट नहीं आया, तो जब हम एग्स निकालेंगे तो एम्प्टी फॉलिकल हो जाएगा, यानी कि कोई भी एग्स बाहर नहीं निकलेंगे। तो इसका जो टाइम है और इसका जो डोज है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस हम लोग अपनी तरफ से इसकी क्वालिटी जो है ये बेस्ट क्वालिटी रखने की कोशिश करते हैं और हम रिकॉम्बिनेंट एचसीजी का ही इस्तेमाल करते हैं। जो यूरिनरी एचसीजी आता है जो थोड़ा सा सस्ता ज़रूर रहता है, परंतु कभी-कभी उसकी क्वालिटी में गड़बड़ी हो सकती है, वो हम यूज़ नहीं करते।
ओविट्रेल या के अलावा कभी-कभी जीएनआरएच एगोनिस्ट ट्रिगर भी दिया जाता है। एगोनिस्ट ट्रिगर का फ़ायदा यह है कि इससे ओवेरियन हाइपर स्टिमुलेशन सिंड्रोम नाम की जो प्रॉब्लम है ये पूरी तरह से अवॉइड हो जाती है। मगर जीएनआरएच एगोनिस्ट ट्रिगर जिन साइकिल्स में लगा है उस साइकिल में हम फ्रेश ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं। तो आपके केस में कौन सा ट्रिगर लगेगा, ओविट्रेल ट्रिगर लगेगा या जीएनआरएच लगेगा या ड्यूअल ट्रिगर, यानी दोनों दिए जाएंगे, ये डॉक्टर आपकी स्थिति के हिसाब से निर्धारित करेंगे। यानी ये जो पहला स्टेप है IVF का, ये माहवारी के दूसरे दिन से शुरू होता है। माहवारी के दसवें से बारहवें दिन जाके जब इंजेक्शन्स कंप्लीट हो जाते हैं, फॉलिकल्स मैच्योर हो जाते हैं और ट्रिगर इंजेक्शन लगाया जाता है, उस दिन ये जो पहला स्टेप है स्टिमुलेशन का वो कंप्लीट हो जाता है। आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। अगले जो वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एग्स को निकालने का प्रोसीजर किस तरह से किया जाता है। Thank you.